उत्तर परदेश सरकार द्वारा आज चोथे ग्राउंड सेर्वनी का उद्गाटन किया गया है और उत्तर परदेश साथ साल में कहां से कहां तक पहुँचा है उसके लिए मेरे साथ मेरट से आई सांसद राजजंदर अगरवाल जी हैं उनसे बात कर लिते हैं सर आज शामली में आप पहुँचे हैं तो डिजिटल प्रोग्राम भी आपने देखे हैं तो क्या क्या प्रोग्रेस हुई अत्तर प्रदेश में इन 7 साल में 2017 में मनिने योगी जी उत्तर प्रदेश के मुख्य мен通 मनेंदे मिन 17 कि सरकार आई तो सोच थि सब्वेश कानून विवस्था खी तिस भिष्जी, पहले लोग को बुरूरुस ख़िद वहीं थी लोग से चोड़ करके जाने की चुक रहते थे और बाहर से तो कोई आता ही नहीं था और मुझे ध्यान है अखिलेश जी जब मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने एक बार इन्वेस्टर मीट करने कोशिश की सफल नहीं उन्होंने दिल्ली में की दिल्ली में भी लोग नहीं आए कोई कि भुरोसा नहीं था नहीं के वैसा वातावरंग था पर योगी जी के आने के बाद 2018 में पहली ग्राउंड ब्रेकिंग सेरिमनी हुई उसके पश्चिश होती हुई है और निरंतर जो निवेश है उत्तर प्रदेश में बढ़ रहा इस बढ़ दसलाक करोड का निवेश के प्र प्रदेश की प्रत्यक विधान सभा किस तरबर इस प्रकार का का इस प्रकार का का हो रहा हूँ जब फश्च सेरे मने हुई तो सुरुआत हुई थी एक सट हजार करोड से लेकिन आज वो दसलाक करोड तक पहुच चुकी है तो ऐसे में रोजगार के और वयापार के क्या-क प्रदेश का अच्छे बन सकते हैं प्रौशिस है जब शुरू होता है तो आगे बढता है पुरानी सरकार में सुझ चला गया बीरोजगार वरती चलेगी उद्याम बरबात होते चलेगे अब यह जो सरकार है इससे बोन निरंतर विद्धी की ओर है जैसा आपने का कि 65,000 को टे 10 ला करोड तो हम आ गए चोथी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरीमनी के अंदर ये निरंतर बढ़ेगा और भारत को आद में दिर पर बनाने का जो संकल्प मानने मोदी जी का है उसके साथ कदम से कदम मिलाते हैं उत्तर देश भी आगे बढ़ रहा है वन टिलियन डॉलर की एकोनोमी हम अपनी बनाएंगे और चाया वो टूरिज्म हो चाया वो उद्यम हो चाया वो व्यापार हो प्रतेक शेतर के अंदर उत्तर बेश आगे बढ़ रहा है उसका परिचह आज के कारकरम के अंदर सबको मिला है दन्यवासर हम से बात करने के लिए देखे मेरे साथ मेरेट से आज सांसद महुदैल जी थे जिन्नोंने साबतोर पर बताया है कि दस लांक करोड का जो है इस फोर्ट सेरेमनी में निर्न लिया गया है और 34 लांक नई रोजगार जो है उत्तर परदेश सरकार देने जा रहे है तो कहीं ने कहीं साथ साल में देश के परदान मंत्री ने भी कहा है कि साथ साल में उत्तर परदेश में काफी बदला हुए है तो देश के परदान मंत्री ने भी आज फोर्ट सेरेमनी को संबोधित किया है और सामली में आये शांसद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस्स न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24